हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि google pay में अगर आपका bank account add nahi ho raha, आपको आ जाता है can not send SMS या could not register और आपका bank account add नहीं होता, तो आप अपनी इस problem को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यही सब कुछ इस वीडियो में आपको बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। google pay को लॉगिन आपने अपने बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर से ही करना है और ये मोबाइल नंबर वाला सिम आपके इस मोबाइल में भी होना ही चाहिए जिस मोबाइल में आप google pay को यूज़ करना चाहते हैं। और जब भी आप अपना bank account add करते हैं आपको सिम चूज़ करने का ऑप्शन आता है। आप अपना बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर वाला सिम ही यहाँ पर चूज़ करें। आपके मोबाइल में अननोन नंबर मैसेज की सेटिंग ब्लॉक नहीं होनी चाहिए, वो अलाउ ही होनी चाहिए, क्योंकि जब भी हम google pay me bank account add करते हैं तो एक मैसेज हमको बैंक की तरफ से आता है और एक मैसेज हमारा ऑटोमेटिकली सेंड होता है, तभी जाके हमारा वेरिफिकेशन होती है और हमारा bank account add होता है। इसलिए आपके मोबाइल में अननोन नंबर मैसेज की सेटिंग ब्लॉक नहीं होनी चाहिए, वो अलाउ ही होनी चाहिए। और ये देखिए, ये ऐसा मैसेज आता है, अगर यहाँ पर ये फेल या रिट्राई का ऑप्शन आ रहा है तो समझ लीजिए कि आपका मैसेज ही सेंड नहीं हो रहा। और अगर आपका ये मैसेज सक्सेसफुल सेंड हो रहा है तब भी आपका bank account google pay में add nahi ho raha, तो आप क्या कीजिए, आप प्ले स्टोर से एक मैसेज ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आप कोई भी मैसेज ऐप डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर। और ये देखिए, यहाँ पर मैं एक मैसेज ऐप को डाउनलोड करूँगा और अभी आप वीडियो को पूरा ही देखिए। मैसेज ऐप को डाउनलोड करने के बाद भी आपको एक सेटिंग करनी होती है। ये देखिए, यहाँ पर मैं इस मैसेज ऐप को डाउनलोड करूँगा और डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप मैसेज ऐप को ये ओपन करेंगे, यहाँ पर ये देखिए, जैसे ही आप मैसेज ऐप को ओपन करेंगे आप अपने इस मैसेज ऐप को डिफ़ॉल्ट में कर दीजिए। जो आपने अभी डाउनलोड किया है इसको आप डिफ़ॉल्ट में करके सेट एज डिफ़ॉल्ट ये ऑप्शन पर आप क्लिक कर दीजिए। आपके जो भी मैसेज होंगे इस मैसेज ऐप में आ जाएंगे। ये देखिए, ये सारे मैसेज इस ऐप में आ गए हैं, मैसेज ऐप में। इसके बाद आप google pay में अपना bank account add करके देखिए, आपकी problem सॉल्व हो जाएगी। और उसके बाद आप इस मैसेज ऐप को डिलीट भी कर सकते हैं। और अगर आपकी problem इससे भी सॉल्व नहीं हो रही तो मैं आपको आगे भी एक दो सेटिंग बताऊंगा। ये देखिए, ये किसी किसी मोबाइल में ये सेटिंग होती है, एक सिक्योरिटी नाम से एक ऑप्शन होता है। ये देखिए, आप इस सिक्योरिटी ऐप पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आपको एग्री और डिसएग्री दो ऑप्शन आएंगे। आप एग्री पर क्लिक कर देना, उसके बाद करके देखना आपकी problem सॉल्व हो जाएगी। और अगर फिर भी नहीं हो रही तो ये ऊपर एक सेटिंग का आइकॉन है, ये देखिए, ये आप सेटिंग के आइकॉन पर आप क्लिक कर दीजिए। ये मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये ऊपर सेटिंग का आइकॉन है।
और यहाँ पर जैसे ही पेज को थोड़ा सा ऊपर की ओर करेंगे, आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा विड्रॉल ऑफ कंसेंट। इस ऑप्शन को आप ऑन कर दीजिए अगर आपके मोबाइल में ये ऑफ है, और अगर आपके मोबाइल में ये ऑन है तो इसको ऑफ करके फिर दोबारा से ऑन कर दीजिए, आपकी problem सॉल्व हो जाएगी। और अगर फिर भी आपकी problem सॉल्व नहीं हो रही तो, तो आपके मोबाइल में जो भी सिम है, जैसे वोडाफोन, एयरटेल, आइडिया, उसमें वो वाला रिचार्ज होना चाहिए जिसमें कि आपको आउटगोइंग मैसेजिंग की सेवा फ्री में मिलती है। मैंने देखा है वोडाफोन का जो रिचार्ज है 99 वाला, उसमें आपको आउटगोइंग मैसेजिंग की सेवा नहीं मिलती। आपके जो भी सिम है उसमें वो वाला रिचार्ज होना चाहिए जिसमें कि आपको आउटगोइंग मैसेजिंग की सेवा मिलती है और आपके सिम में बैलेंस और माइनस में भी नहीं होना चाहिए और आपका सिम activate होना चाहिए। और ये सेटिंग भी आप अपने मोबाइल में ज़रूर देख लेना। ये स्मार्ट मैसेजिंग सर्विस, अगर आपके मोबाइल में ये ऑप्शन ऑफ होगा तो इसको भी ऑन कर देना। इसके कारण भी कई बार मैसेज सेंड नहीं होता और problem आ जाती है हमको google pay में। और सबसे बड़ी problem मैंने देखी है एसएमएस सेंटर नंबर के कारण। ये आपके मोबाइल में होता है एसएमएस सेंटर नंबर। अगर ये आपके मोबाइल में सही से अपडेट नहीं होगा, ये गलत भी अपडेट होगा, तब भी आपको google pay में problem आएगी। और ये एसएमएस सेंटर नंबर क्या है, ये इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वो वीडियो देखकर आप अपने मोबाइल में ये एसएमएस सेंटर नंबर को सही से अपडेट कर लीजिए। उसके बाद आप google pay में अपना bank account add कीजिए, आपकी problem सॉल्व हो जाएगी, आपका bank account add हो जाएगा। इस तरह से आप अपनी problem को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।